Hello, good evening to all of you. मेरी क्लास में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की अपनी क्लास के अंदर मैं लेके आ गया हूँ plate tectonic theory कि प्लेट टेक्टोनिक क्या होती है, ये अपन आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो टाइम ख़राब नहीं करते हुए शुरू करते हैं प्लेट टेक्टोनिक। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि भाई प्लेट क्या होती है। प्लेट दरअसल ये होता है कि लिथोस्फेयर जो होता है, लिथोस्फेयर, लिथोस्फेयर की रिजिड, लिथोस्फेयर की रिजिड स्लैब जो होती है, यानी ठोस पट्टी जो होती है लिथोस्फेयर की, ऊपर की ज़मीन की जो ठोस पट्टी होती है ना, उसको कहते हैं प्लेट, उसको कहते हैं प्लेट। लिथोस्फेयर की रिजिड स्लैब को कहते हैं प्लेट। अब प्लेट टेक्टोनिक क्या होती है? दरअसल क्या होता है कि जो प्लेट्स होती है ना लिथोस्फेयर की, ये मूवमेंट में होती हैं। तो इसका जो पूरा प्रोसेस होता है ना, प्रोसेस, प्रोसेस ऑफ मोशन, यानी इन प्लेटों का जो मूवमेंट होता है, ये जो चलने की जो पूरी प्रक्रिया होती है, प्रोसेस जो होता है, उसको कहते हैं हम प्लेट टेक्टोनिक। अब मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ कि प्लेट टेक्टोनिक दिखती कैसे है दुनिया के नक्शे में। देखिए, ये आपको दिख रही हैं दरारें, ये दरारें दिख रही हैं, ये, ये वाली दरारें, ये हैं दरअसल प्लेट्स, ये हैं प्लेट्स, ठीक है, ये प्लेट्स हैं सारी, इनको बोलते हैं प्लेट्स। क्या बोलते हैं? प्लेट्स। इनका जो मूवमेंट होता है ना, उसको कहते हैं हम प्लेट टेक्टोनिक। आ गई कहानी समझ के अंदर बिल्कुल। चलो आगे चलते हैं इसको लेके। देखिए, अब ये एक डायग्राम है, ठीक है, ये डायग्राम है, इसके अंदर ये वाला जो हिस्सा है ना, ये, ये है कॉन्टिनेंटल प्लेट, कॉन्टिनेंटल प्लेट, ठीक है। अब आपके ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा है लिथोस्फेयर, ये वाला हिस्सा, ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला, ये वाला, इसको बोलते हैं एस्थेनोस्फीयर। एस्थेनोस्फीयर, ठीक है। ये आपकी ये वाला जो हिस्सा है ये आता है ओशन Plate, ठीक। अब आता है ये वाला हिस्सा, कौन सा वाला? ये वाला हिस्सा, इसको बोलते हैं मिड, मिड ओशियानिक रिज, इसको बोलते हैं मिड ओशियानिक रिज। एक उठाव होता है समुद्र के अंदर, लावा के आने से एक उठाव होता है, उसको हम बोलते हैं रिज। तो ये है मिड ओशियानिक रिज, ठीक है। अब आपके आता है ये वाला हिस्सा। अब इसमें देखिए, ये आप एक गली दिख रही होगी आपको, ये ऐसी ये गली, इसको बोलते हैं ट्रेंच। ट्रेंच आपने नाम सुना होगा मरियाना ट्रेंच, वो ट्रेंच, वो यही ट्रेंच है, ठीक है। इसके बाद में आता है आपके सबडक्शन जोन। सबडक्शन जोन ये वाला, ठीक है। अब मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, लिथोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर तो आपको क्लियर हो गया। इसके अलावा oceanic ridge, oceanic plate clear हो गई, कॉन्टिनेंटल Plate क्लियर हो गई है। अब ये रिज जो होता है, रिज के अंदर Plate का जो मूवमेंट होता है, ये वाली, ये वाली जो आपकी रिज है, इसके अंदर Plate का मूवमेंट इस एक इस तरफ होता है, एक इस तरफ होता है, दोनों अपार्ट, मतलब आगे दोनों, एक ईस्ट में जाती है तो एक वेस्ट के अंदर जाती है, तो ये रिज बनती है, ठीक है। ट्रेंच कब बनती है? जब एक Plate नीचे की तरफ चली जाती है और दूसरी वहीं रहती है, तो ये बनती है ट्रेंच।
और सामने साथ में बनती है एक गली, एक गली बनती है, याद रखना ट्रेंच में गली बनती है। सबडक्शन जोन जो होता है वो कब बनता है? जब एक प्लेट स्थिर रहती है, एक प्लेट स्थिर रहती है और दूसरी नीचे जाती है, दूसरी नीचे जाती है, ठीक है। इसके अलावा ये मैप मेरे हिसाब से क्लियर हो चुका है आप लोगों को, और कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी आप लोग मेरे को मैसेज कर सकते हैं। चलिए अब इसको अपन आगे समझते हैं। देखिए अब ये थे मिस्टर जे टी विल्सन, ये एक कैनेडियन जियोफिजिस्ट थे, कैनेडियन जियोफिजिस्ट, ठीक है। इन्होंने 1965 के अंदर सबसे पहली बार नाम इन्होंने निकाला था, क्या निकाला था? प्लेट। इन्होंने सबसे पहले बताया था कि भैया प्लेट होती है, क्या होती है? प्लेट। ये याद करना पड़ेगा, ये एग्जाम के अंदर आता है, नेट का एग्जाम हो, competitive exams हो, या आपको बीए, बीकॉम, बीकॉम नहीं बीए या कोई भी आपको सवाल लिखने के लिए आ जाएगा ना, तो ये आपको मेंशन करना पड़ेगा कि सबसे पहला नाम प्लेट जो है वो किसने दिया था? J T Wilson, Canadian geophysicist थे 1965 के अंदर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद के अंदर दो प्रोफेसर और थे, एक का नाम था मैकेंजी, एक का नाम था पार्कर। इन्होंने एक 1967 के अंदर इन्होंने एक हाइपोथेसिस दी थी। क्या दी थी? हाइपोथेसिस दी थी। हाइपोथेसिस का नाम था, हाइपोथेसिस का नाम था अ पेविंग स्टोन। ये इन्होंने a paving stone, a paving stone, ये इन्होंने एक हाइपोथेसिस दी थी 1967 के, professor Mackenzie and professor, professor Parker in 1967। अब ये पेविंग स्टोन में इन्होंने का बताने का मतलब क्या था? इनका मतलब ये था इसको बताने से कि भाई कई प्लेट्स जो आपस में दूर खिसकती हैं, ठीक है, वो बनाती हैं रिज, वो बनाती हैं रिज, पर जब वो आगे चल के ट्रेंच में ख़त्म हो जाती है, ट्रेंच में ख़त्म हो जाती है, रिज बनाती है और ट्रेंच में ख़त्म हो जाती है। तो ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, ऐसा उन्होंने हाइपोथेसिस के अंदर बताया था। तो ये क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों का कि भाई वो कौन थे जिन्होंने ये बताया था कि जब रिज बनती है, दो प्लेटें एक ईस्ट में जाती है एक वेस्ट में जाती है, एक रिज बनती है और आगे जा कर के कोई प्लेट ट्रेंच में ख़त्म हो जाती है, यह हाइपोथेसिस किसने दी थी? हाइपोथेसिस वर्ड आएगा तो आप बताना मैकेंजी और पार्कर, प्रोफेसर मैकेंजी और पार्कर इन 1967 इन्होंने हाइपोथेसिस का नाम क्या दिया है? अ पेविंग स्टोन। कहानी क्लियर हो चुकी है आपकी, चलिए आगे चलते हैं। अब ये जो दो कंसेप्ट के ऊपर बेस है प्लेट टेक्टोनिक, दो कंसेप्ट पे। पहला कंसेप्ट क्या है? Continental drift. Continental drift. अब कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट आपको किसने दी थी? प्रोफेसर वैगनर ने, ठीक है, जो कि मेटेरोलॉजिस्ट थे, जो क्लाइमेट के बारे में बताते थे। उन्होंने ये बोला था कि भाई बादल हिल रहे हैं तो या तो धरती हिल रही है या आसमान हिल रहा है, उनका ये कहना था। उन्होंने अपनी पूरी theory continental drift theory of Wegener, मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, उन्होंने बताई थी। उसी को बेस लेकर के कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट को बेस लेते हुए ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी आगे आई है। दूसरी जो इसका कंसेप्ट है ना, वो है sea floor spreading. Sea floor spreading, ये दो कंसेप्ट के ऊपर ये प्लेट टेक्टोनिक बेस है, ठीक है। अब अपन आते हैं टाइप्स ऑफ प्लेट्स कि भैया कितने तरह की प्लेट्स होती हैं। तो छह तरह की, छह तरह की तो होती है मेजर प्लेट्स और बीस तरह की होती है माइनर प्लेट्स। छह तरह की मेजर होती है, बीस तरह की माइनर होती है। आते आए अपन जानते हैं कौन कौन सी प्लेट होती है, इनके नाम कौन से होते हैं। तो मेजर प्लेट्स के अंदर आपके आता है नंबर एक इंडियन, इंडियन ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये है number one. Number two African plate, number three American plate, Number four Eurasian plate, number five Antarctic plate, number six Pacific plate. तो ये छह तरह की Plate होती है मेजर। अब माइनर कौन सी होती है ये भी आप देख लीजिए। देखिए, Cocos plate between Central America and Pacific plate, Nazca plate between South America and Pacific plate, Arabian plate mostly the South Arabian land mass, Philippine plate between the Atlantic and Pacific plate. ये 20 की 20 लिखने को नहीं आती, अगर आप 5 या 6 भी लिख दोगे, 7 भी लिख दोगे तो मैक्सिमम होती है। Caroline plate between Philippine and Indian plate, Fuji plate north east of Australia, Turkish plate, Aegean plate Mediterranean region में, कैरिबियन Plate वेस्ट इंडीज के अंदर, Juan de Fuca plate between Pacific and, and North American plate, Iranian plate etcetera. ये 11 हैं और होती हैं, पर आप 20 की 20 नहीं पूछते हैं, इन 11 में से 5 6 भी लिख दोगे, 7 भी लिख दोगे, बहुत होती हैं। ठीक है, कहानी क्लियर हो गई। ये भी आप याद करिएगा, इसमें इजी इजी याद कर लेना। जैसे कोको, कोकोस Plate है, फ्यूजी Plate है, टर्किश Plate है, कैरेबियन Plate है, ईरानियन Plate है, ये तो आप इजीली याद कर सकते हो। फिलिपिन Plate है, ये आपको याद हो जाएंगी, कोई इशू वाली ऐसी कोई बात है नहीं। चलिए आगे चलते हैं। अब है एक्टिविटीज़ फ्रॉम plate tectonic, मतलब प्लेट टेक्टोनिक के हिलने से, मूवमेंट से क्या-क्या एक्टिविटीज़ होती है। तो उसके अंदर जो होती है ना, वो होती है volcano, earthquake, mountain building, fact, uh, fact नहीं, फॉल्ट एंड फ्रैक्चर। कुछ एक की मैं आपको फोटोज दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसकी वजह से आपके ये volcano फटता है, अर्थक्वेक आता है। ये एक, ये तो बहुत, मतलब जिसे कहते हैं ना अपन, बहुत ही मेजर चीज़ें हैं या बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं जो ये प्लेट टेक्टोनिक की वजह से होती हैं।
चलिए आगे चलते हैं। अब है types of plates, types of plate margins. अब मार्जिन क्या होता है? कोई भी जो सॉलिड स्लैब होती है ना, उसके ऊपर का जो हिस्सा होता है वो मार्जिन होती है। और जितनी भी जो इश्यूज होते हैं ना, ये volcano के या अपने ये earth quake होता है अपने, या माउंटेन बिल्डिंग होती है, ये सब मार्जिन्स के ऊपर ही दिखाई देता है, नीचे अपने को दिखाई नहीं देता है, ऊपर ही इसका इफेक्ट ऊपर ज़्यादा होता है। तो प्लेट मार्जिन में सबसे पहला जो आती है प्लेट मार्जिन, वो आती है constructive, constructive plate margin, divergent plate margin और एक्रेटिंग प्लेट मार्जिन। ये तीनों एक ही है। कंस्ट्रक्टिव बोलो, डाइवर्जेंट बोलो या एक्रेटिंग बोलो, ये तीनों एक ही प्लेट हैं। कंस्ट्रक्टिव का मतलब है कि प्लेट की मूवमेंट की वजह से ऐसी चीज जिससे कुछ कंस्ट्रक्शन होता है। और ये प्लेट वो होती हैं कि जो अलग-अलग जाती हैं, ईस्ट में जाएगी और वेस्ट में जाएगी, इसमें रिज बनती है। मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ये प्लेट देखिए, एक जा रही है ईस्ट के अंदर, एक जा रही है ईस्ट के अंदर, एक जा रही है वेस्ट के अंदर, और यहाँ पर ये लावा ऊपर आ रहा है। क्या आ रहा है? लावा ऊपर आ रहा है और ये रिज बन रही है, ये रिज बन रही है, ये रिज बन रही है। तो ये constructive plate margin, constructive plate margin है, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन है। ये आपके समझ में आ गया होगा अब ये क्या होता है। अब इसको आप डाइवर्जेंट बोलो, डाइवर्जेंट क्योंकि ये दोनों अलग-अलग जा रही है तो डाइवर्ट हो रही हैं। कंस्ट्रक्टिव मतलब रिज बन रहा है तो कंस्ट्रक्टिव हो गई, डाइवर्जेंट मतलब ये एक ईस्ट में जा रही है एक वेस्ट में जा रही है तो डाइवर्ट हो रही है। और एक्रेटिंग, एक्रेटिंग तो याद करना पड़ेगा, एक्रेटिंग। तो ये number one plate margin number एक। इसके बाद में दूसरी कौन सी प्लेट मार्जिन है ये मैं आपको बताता हूँ। दूसरी में आती है destructive, distructive plate margin, consuming plate margin और कन्वर्जेंट प्लेट मार्जिन, ये तीनों एक ही हैं। एग्जाम में पूछ सकता है कि भाई डिस्ट्रक्टिव को दूसरे नाम से क्या बुलाते हैं, कंज्यूमिंग, तो आपको कंज्यूमिंग पे टिक करना है, या कन्वर्जेंट पूछेंगे तो कन्वर्जेंट पे टिक करना है। और अगर आप रिटर्न दे रहे हो तो रिटर्न के अंदर ही आपको याद करनी पड़ेगी। अब डिस्ट्रक्टिव क्या होती है कि जब एक प्लेट, दो प्लेट ऐसे आती हैं और एक प्लेट नीचे चली जाती है और दूसरी ऊपर अटक जाती है, तो ये डिस्ट्रक्शन करती है। ये volcano या अर्थक्वेक करने के अंदर सबसे ज़्यादा यही करती हैं। तो इसका भी वीडियो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये एक प्लेट इसके नीचे जा रही है, दूसरी प्लेट ऊपर ही है, और इसकी वजह से जो लावा है ये ऊपर की साइड में, ऊपर की साइड में जाएगा। देखिए तो ये वॉल्केनिक एक्टिविटी करती है, ये डिस्ट्रक्शन करती है। volcano क्या करता है? डिस्ट्रक्शन करता है।
तो मेरे हिसाब से समझ में आ गई आपको ये क्या चीज़ होती है। तो कंज्यूमिंग या कन्वर्जेंट या डिस्ट्रक्टिव एक ही होती है, एक ही Plate होती है, plate margin. ठीक है, तीसरी होती है conservative plate margin. इसको शियर Plate भी, शियर plate margin भी बोलते हैं, कंजर्वेटिव या शियर plate margin. इसमें क्या होता है कि फ्रैक्चर या फॉल्ट हो जाता है, फ्रैक्चर हो जाता है, ये दोनों आपस के अंदर साइड के अंदर यूँ होती है, एक दूसरे टकराती नहीं है, ये आपस के अंदर साइड में से निकल जाती हैं। ठीक है, इसका वीडियो भी आप देख लो, आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये एक यहाँ निकल गई, एक यहाँ निकल गई, बीच के अंदर क्या हो गया, ये फ्रैक्चर, ये क्या हो गया, फ्रैक्चर, क्या हो गया ये फ्रैक्चर। मेरे हिसाब से कहानी समझ में आ गई होगी। कंजर्वेटिव और शियर Plate एक ही चीज़ होती है। चौथे नंबर पे आती है कोलिजन। कोलाइजन मतलब दोनों Plate आपस में आती हैं, भिड़ती हैं और इससे माउंटेन बिल्डिंग हो जाती है, इसको बोलते हैं कोलाइजन। ये देखिए कोलाइजन, ये आपस के अंदर दोनों भिड़ी और ये माउंटेन बन गया, और ये माउंटेन उठ गया ऊपर। ये देखिए माउंटेन बन गया, माउंटेन उठ गया ऊपर। फिर देखिए ये दोनों Plate आपस में आकर के एक यहाँ से आ रही है, एक यहाँ से आ रही है, ये भिड़ी और ये माउंटेन बन गए, ये माउंटेन बन गए। देखिए वापस देखिए कैसे माउंटेन बन रहे हैं ये। तो ये कोलिजन वाली होती हैं। क्या होती है? कोलिजन वाली होती हैं, कोलाइड हो जाती हैं। आ गई कहानी समझ। तो ये चार तरह के plate margins होती हैं। अब अपना जो नेक्स्ट चीज़ आती है वो आती है सी फ्लोर स्प्रेडिंग, कि भैया समुंदर भी फैलता है, समुंदर भी फैलता है। ये बताने वाले थे प्रोफेसर हेस। 1960 के अंदर उन्होंने सी फ्लोर स्प्रेडिंग के बारे में बताया था प्रोफेसर हेस। ये भी एग्जाम के अंदर आता है। मैंने आपको इतना पॉइंट टू पॉइंट बताया है इसके अंदर, ये पॉइंट याद कर लोगे ना काम हो जाएगा आपका एग्जाम में। प्रोफेसर हेस, इन्होंने ये बताया था कि भाई मैंने आपको शुरू में बताया था constructive plate margin. Constructive plate margin जो होती है ना वही होता है जो सी फ्लोर स्प्रेड करता है। वापस दिखा देता हूं मैं, ये देखो ये सी फ्लोर स्प्रेड हो गया, यहाँ पे रिज बन गई, रिज बन गई, पर ये सी भी, ये समुंदर जो है ये भी स्प्रेड हो गया।
ये भी स्प्रेड हो गया। ये देखिए, ये भी सी भी स्प्रेड हो गया। तो ये सी फ्लोर स्प्रेडिंग, उन्होंने इस बात का रिसर्च किया कि भाई आज से कई साल पहले जो समुंदर था यहाँ पे नहीं था, वहाँ पे ये फैल गया है समुंदर, उसको इन्होंने रिसर्च करके प्रोफेसर हेस ने बताया था। तो ये है अपना plate tectonic theory, ये है अपना plate tectonic theory. बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, इसके बिना तो ज्योग्राफी बनती नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, जियोमॉर्फोलॉजी में कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट और प्लेट टेक्टोनिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो मेरे हिसाब से आप लोगों को प्लेट टेक्टोनिक समझ में आ गया होगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये। कुछ नहीं समझ में आता आप लोगों को तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, या आप मेरे को इंस्टाग्राम, फेसबुक, जहाँ पर भी आप मेरे ऐड हैं, आप मुझे क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर इतना ही। उसके पहले आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, कमेंट हो सके तो दे दें, नहीं तो बेल आइकन ज़रूर बजाएं। बेल आइकन बिना बजाए आपको मेरे नोटिफिकेशन नहीं आएंगे, बेल आइकन ज़रूर बजाएं। तो आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद।